कि इसकर ऐसे साथी जो शिक्षा विबाग से जुड़े हुए हैं और शिक्षा के रूप में लगे हुए हैं और जिनकी निक्ती दुजार्चे साथ आठ या नौ के जो भी सालों हैं उनमें निक्ती हुई थी उनके समंद में एक मैंतोपोन जानकरी मैं आपको साजा कर रहा खास करके जो वितन विसंकिती के समंद में तो सबसे भलत में आग बतातु हूँ कि इस समंद में वित विबाग का क्या आदिस था और लेटेस जो आदेस जिला लेवल पर जो जारी हुआ है वो क्या है पूरी जानकरी मैं इस वीडियो में देने का प्रेयास करूँगा और क अब सबसे इंपोर्टेंट बात तो वितन विसंकिती किया थी तो इसमें लिखा हूँ कि सिधी परती से निक्त वरिष्ट कार्मिक का वेदन कनिष्ट कार्मिक से कम होने के समंद में यह जो कार्मिक पहले लगी हुए जो जाच्छे साथ आठ या नौ में लगे हुए उनका उनके बाद जो 2012 व्रगरा में लगे हुए उनसे भी कम कुछ जुगे रहा है तो उसका क्या कारण किया जा है उसके समझने में विसंकिते समझने में भी दिवागदुरा जो भी आदेस जारी किया था अठाइस फांच दोजार एकीस अठाइस मही को जो आदिस जारी किया था वो भी आग होता दूँगा क्या दिस था कि अनुसार सीधी बर्दी के मामलों में येक दोजार छे के बाद की तारिक से वितन मान में असंसुदन के करण ये जो चटा वेतन अगला हुआ था उसके अबर उस तारिक से बढ़ाने के अनुमति दी जा सकती है जिस तारिक से कनिष्ट कार्मिक ने उच्छतर वेतन लेना शुरू किया था अनि जब कोई बाद में लगए हुआ कंडिट है या जो भी करम चारी है उनको ज्यादा वेतन मिलना जबकि उससे पूरू लगे हुए नुमान सार उनको उससे ज़्यादा वेतन मिलना चाहिए लेकिन उनको कम मिला था तो वो विसंकती दूर करने के लिए आदेश जारी किये गए और इस समंद्ध में विद्विभाग ने जो भी आदेश जारी किये थे वो 1723 से प्रभावी है और यह आदेश 285-2020 को जारी कि गया था विद्विभाग की तरब से और विद्वाग के उक्त आदेश के पस्चाथ भी इस प्रकार के परक्रोणों में विभाग में विरुद विद्वाग के विरुद नियाले में बाद दायर हो रहे हैं क्योंकि अभी तक कई लोगों का यह विसंकती दूर नहीं हो और जिसे शासन सचीव मौदे और स्कूल शिक्षा और पासाविभाग राष्थान जयपूर द्वारा इस्ताइश समिती की जो भी बटक थी दू एक दोजाट चौबीस यानि इसी महिने की दो तारीक को जनवरी माह की दो तारीक को बैठक हुई थी उसमें गंबिर्ता से क्राइब हो इस प्रकार के लंबित फ्रक्रों में तुरंत कारवे करने तो निर्दिध दिये गया है अच्छल्ण भças अगी धरीक कि दोनों की देश है ताकि भविस्य אזmeissa में नियायक प्रख्रोना से बचा जा से लुब हुआ है उग्माद का थीश calling c सार विसंगती दूर करने का जो आदिश दिया किया था और यह मुख्य लेका अधिकारी प्रार्म सिक्षर भिगांदर की तरफ साधे से और यह डिजिटली वेरिफाइड आदे से यह डिजिटल साइन आपको दिखेंगे राज काईज की जो रेफरेंस नंबर भी दी हुए त सब्सक्राइड इसका इसका सब्जेक्ट है इसका सब्जेक्ट है इसका ब्रॉट इन नोटिस वप्वर्मेंट देट दो पोस्ट पे जो भी कार्मी लेगे हुए उनकी बीच में विशंगती है इस सीनियर गवर्मेंट सर्वेंट वाज अपॉंटेट बिफोर फर्दर रिविजन अप दो पेस्केल नहीं हुआ था उसके पहले लगे थे और जुनियर वाज अपॉंटेट इन फर्दर रिविजन अप दो पेस्केल अप पोस्ट और जिनुका वितना युग लगू उसके बाद जो जूनियर लगे थे in the same cases for the revision of the pay skill was made with effect from 172.13 172.13 से उनका जो भी pay revised किया गया था उसमें विशंगत दी रहे थी वो विशंगत किया थी the pay of junior government on the completion of period of probation जो junior कानमी के बाद में लिखे गया थे उनका probation period पूरा होने के बाद में उनका जो पी था has been made in accordance with the entry pay prescribed in the revised schedule जो नया वेतन आयुक लाग हुआ था उसके अनुसार जो भी pay skill था जैसे 2800 से 2600 किया था उसके अनुसार उनको जो benefit मिला था जो बात की निक्त हुए था उनको and the pay of senior servant has been fixed at an equal stage जो उनसे पहले लिखे हुए थे उनका उसी equal stage में in the running payment जो भी था प्लस रिवाइज ग्रेट पे जो ग्रेट पे रिवाइज हुआ था या इनको फिट किया गया था और इसकारण से क्या हुआ the pay of the senior government servant remains lower तो जो senior रखती थे या जो पहले लगे हुए थे उनका पेमेंट है या जो पे है वो कम हो गया यहनि लोर रह गया and then the entry pay allowed to the junior servant यहनि जो बाइद में लगे थे उनको जो pay scale दिया गया था पे जिया था उससे भी कम उनका पे हो गया और जिसकारण उनको कम वेतन मिला this has result anomaly और इसके करन क्या हुआ विसंगती पैदा हुई in the pay from the date of junior has been allotted the entry pay यहनि जो junior को entry pay दिये गई थी उस तारिक से उनके और जो पहले लिगे थे उनके बीच में विसंगती पैदा हो गई और according the matter has been considered यह यह matter considered किया गया और government pleased in the order यहनि राज्य सरकार the case of direct requirement के मामले में यहनि जिनकी सिधी नुक्ति हुई थी पत्ति हुई थी due to further revision of the pay scale यहनि जो pay scale revised हुआ था 2006 से the pay of senior become slower than junior यहनि जो senior का payment है वो junior से low हो गया था in such case ऐसे मामलों में the pay of senior government's servant may be allowed to be stepped up इस मामले में जो भी senior है उनका pay step up किया जाए उनको बढ़ाया जाए equal to the pay of junior यहनि जो junior को पे मिल रहा है उस level तक इनको बढ़ाने जाने के आदेस जारी किया जाता है या अनुमतिती दी जाती है from the date junior begin to draw higher pay यहनि जिस तारीक से junior को जो बढ़ा हुआ वितन मिल रहा है उसी तारीक से senior को भी जो पहले लगे हुए है उनको भी बढ़ा हुआ वितन मिलेगा यानि उनसे कम नहीं मिल सकता in such cases the date of next increment of senior servant will be date of next increment admissible to the junior government यानि इनका जो next increment जो junior का है वो senior का भी रहेगा और यह order है this order will be effective from 17230 यानि 17230 से यह आदेस है वो परभावी होगा और यह आदेस का भी पहल है यानि 28 माई 2020 को जारी किया था लेकिन अभी तक भी कई जो भी साती है उनके विसंगती है और खास करके जो 2006 मिले उनको जो पहले उनके बात में जो कार्मिक लेगे उनसे भी कम वितन मिल रहा है अभी समझ में जो लेटेस अब डेक्त माउदा दो कि इस समन्द में जिला सिक्षादिकारी मुख्यले प्रारमिक टॉंक की तरफ से गादिस जारी किया गया और मुझे लगता ह अब जल्दी स tapi जिलाों से आदिस जारी होंगे अगर आपके जिले से आदिस जारी नहीं होता है तो अपने जिला सिक्षादिक्रेकारी Ernm से मिल करके इस तरह के आदिस जारी करा है क्योंकि यह जारी हुआ है उसी के नुपाल में है जैसे मैं आपको दा दूँ इसमें विशाए किसी दी वर्तिसे निक्तुवरिस्ट कार्वियों कोई वेतन से विशंगते दूर करने के संबंद में और यहां देखेंगे तो यहां ल लेटर है इसी के नुपाल नामें जिला शिक्षादिगारी प्रारमिक मुख्यला टॉंक की तरफ साधिस जारी किया गया और जिसमें लिखा हुआ है उप्रोग दुश्यांतर के संदर्वित पत्र के करम में लेख है कि सिधी बर्तिस से निक्त वरिष्ट कार्मिक का वेतन क वितन के संद्ध में वित्वग्त दुजोव यादिस जारी किया गया था अभी जो वित्विवगादिस था उसी का इंदी में यहां रनवत दिया हुआ है कि जिस तारिक से करिश्ट कार्मिक ने उच्तर वितन लेना शुरू किया था जो कि दिनांग 172013 से प्रभाविए अधिनस विद्यालों में ऐसे लंबित प्रक्रोणों में वित विद्वा के आदेश दिनांग 25-25-2021 के नुसार तत्काल आवसे कारवई कर निस्तर ने तु विद्वा के संद शुचना मांगी गई है जिसमें प्रक्रोणों के संद्र काल आपके कारेल हम प्रपत्र निमस प्रपत्र में जो विसंग्लित सुचना है वह 15-1-2024 तक इस कारेल को भी जवाए यानी प्यू लेवल से जो भी सुचना वह से डियो में जाएगी जिसमें आप यहां पीई कान प्रस्तावित की जा सकेगी तो यह प्रार्यमी शिक्षा जिला शिक्षा दीकरी का आदिस्ता इसी जो डारेक्टर मादे का आदिस्ता ने देशक प्रार्यमी शिक्षा उनके अनुपालना में तो यह तो मैंतवण बात थी अब थोड़ा सा मैं आपको बता दूगी यह मामला क्या है और इस समद्ध में जो लेटेस्ट अप्डेट पर आपको बता दूग जो आदेश जारी किया गया है यह आदेश है निदेशाले संस्क्राइब शिक्षा की तरफ से जिसमें जो पर लेगे वितिन का नाम है इनको पूर में वितन निदान है 11 170 पर किया था संसोतित वितन निदान है 12900 पर किया तो यह जो आदेश है इसमें लिए कि एक साथ 2014 के अमसार ग्रेड पे और बेंड परिवतन के करण त्यापक तरती शनी का प्रारम वितन 12900 पर नियत करने की जो सुझना है उसके लिए यह जारी किए जो कि डिजिटली शाइन है यह सभी का जो 11 170 पर फिट किए थे उनको 12900 पर फिट किया गया यह पूरा अदेश है और यह भी अदेश आप देखेंगे तो पांच एक 2024 का अदेश है डिजिटली शाइन है अब मैं आपको थोड़ा साइस के बारें बतातूं कि यह विशंगती क्या से हुई या क्या विशंगती है तो अब जैसे इसमें यह हुआ था कि जैसे जो कार्मी एक साथ 2014 से पूर इनका जो इनिशिल पे थे उसमें कोई चेंज नहीं किया गया जैसे इसके जिए जैसे आट जाट तीन सो सतर प्लस चतिसो हुआ तो इनका जो भी था वह ग्यारा नौसो सतर हो गया अब इसमें जबकि जो कार्मिक एक साथ 2013 में सुन संदन कार्ण जो बारा में निल गए थे जब सेम पोस्ट के जो भी कार्मिक थे उनको लॉस हुआ इसमें यह वाला भी दिया हुआ है कि जो भी नोटिफिकेशन है विट विवा का 2013 को उसके में लिखा हुआ है कि यदि किसी कार्मिक की लास्ट सलेरी ड्रॉन में यदि रिवाइज रनिंग पे बेंड से कम है दूस कार्मिक को रिवाइज रनिंग पे बेंड का मिनिममम पेफिक्स किया जाएगा अब जैसे यहां इनको फिट तो किया गया था जैसे 8,370 प्लस 800 जोड करके 1170 पर जबकि इनको करना था 9,300 प्लस 3600 यह नहीं 12900 पर और इस कान से जो भी संगती हुई थी और अब जैसे इसमे है कि 2012 में जो निक कर्मिक हैं उनको सिधे 12900 दिया गया जबकि जो उससे पहले जोग लगे थे उनको यह बेनिफिट नहीं मिला और उनको उस समय जो भी था वो 3300 की जगे 8370 प्लस यह कर दिया तो इनको 11 170 पर फिट किया गया तो यह विशंगती थी इस समद्ध में आप चाहेंगे तो मैं डीटिल में वीडियो बना के आप बोता दूँगा तो यह पूरी जानका रही थी कि इस समद्ध में डियो के द्वारा प्यादिश जारी किया ग और अशा करता हूं आपके लिए तो यह जो सबसे इंपोर्टेंट बात थी जो मैंने आपको देख सकते हैं तो यह वित्तन विशंगती की समंद्ध में बहुत थी मैं तुकून जानकारी आपको मैंने देदी अशा करता हूं आपकर कोई भी आपके संचे है तो करपया जो भी आपके विवागी दिगरी है अपने प्योग साब है या सीब्यू कर रहे हैं या डीओ कर रहे हैं से तंपर करके यह ता सिग्री जो भी करवें इसमें पस्ता वित है वह आप जुरूर कराएं मिलते ने स्टूडियों में तब तक जैह हिंद जै भारत